नमस्कार दोस्तो वेल्कम टू एस्टो टुडे अकेडमी बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनने अपना डेटो बर्थ तो पता होता है लेकिन एक्जेक्ट टाइम वो बर्थ का पता नहीं होता या कन्फर्म नहीं होता इसलिए इस सिरिज में हम आपको मुलांक के अकॉर्डिंग यानि डेटो बर्थ की अकॉर्डिंग आपकी नेचर, एजुकेशन, करियर, हेल्थ, लव लाइफ, वीकनेस, लकी नमबर्स, लकी कलर्स, लकी एर्स, कंपैटिबल नमबर्स और रेमेडीज के बारे में बताएंगे और अगर आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आपका मासिक राशिफल और वार्शिक राशिफल समय से पहले मिलता रहे आज के वीडियो में मुलांक पांच की बात करेंगे और जानेंगे कि क्यों होते हैं ये तने खास ऐसी कौन सी famous personalities हैं जिनका मुलांक पांच बनता ह ये सबी personalities number 5 one है यदि आपका जन किसी भी महीने की 5th, 14th या 23rd को हुआ है तो आपका मुलांक पांच होता है आईए चार्ट से समस्ते हैं कैसे मुलांक पांच को जो प्लैनेट रूल करता है वो है मर्कुरी यानि बुद्ग्रह और बुद्ग्रह बुद्धी का कारक है number 5 जो की सभी numbers में middle का number है तो इसलिए इस number वाले लोग balanced माने जाते हैं मुलांक पांच वालों की personality की बात करें तो ये लोग सुन्दर और attractive होते हैं ये लोग कौमल होते हैं इनकी आँखे सुन्दर होती है number 5 वाले लोग smart होते हैं इनकी fashion sense अच्छी होती है number 5 वाले लोग अपनी age से young लगते हैं ये हमेशा youthful रहते हैं इन लोगों की दिमागी शक्ती गजब की होती हैं ये लोग highly intellectual होते हैं ये लोग dynamic होते हैं और समझदार होते हैं number 5 वाले लोग mentally और physically बहुत active होते हैं ये लोग हर काम को तेजी से करने वाले होते हैं ऐसा इन पर होने वाले बुद्ध के प्रभाव के कारण होता है इसलिए हर कारे को तेजी से करना इनकी खासियत होती हैं ये लोग energetic होते हैं इनके अंदर आलस विलकुल नहीं होता हर काम को समय पर पूरा करने वाले होते हैं No.5 वाले लोग expressive होते हैं ये लोग हर काम में perfectionist होते हैं और सबको साथ लेकर आगे बढ़ने वाले होते हैं बुलांक 5 वाले लोग friendly nature के होते हैं इनका व्यक्तित तो ऐसा होता है जिसके साथ भी रहेंगे उसके जैसे ही बन जाएंगे बच्चों के साथ बच्चे बन जाते हैं और वहीं बड़ों के साथ इनका विवार बिल्कुल अलग हो जाता है ये हर महल में adjust हो जाने वाले होते हैं और उसे enjoy करने वाले होते हैं मुलांक 5 वाले लोग भागेशाली होते हैं इनका हर काम आसानी से बन जाता है मुलांक 5 वाले multi talented होते हैं ये लोग हर field में कुछने वाले होते हैं इसके लिए चाहे इने कितने भी काम क्यों न बदलने बड़ें इनकी परस्टनेलिटी में एक अट्रेक्शन होता है ये लोग हर महफिल की जान होते हैं इनकी कंपनी में कोई बोर नहीं होता इन्हें बातें करना हसी मजा करना अच्छा लगता है नंब दूसरों से काम निकलवाने में भी बहुत माहिर होते हैं इनकी कनविंसिंग पावर स्ट्रॉंग होती है मुलांक पांच वाले लोगों को अच्छा सलहकार माना जाता है इन लोगों को ट्रेवलिंग का बहुत शौक होता है इन्हें नई नई जगाओं को एकस्प्लोर करना वहां की knowledge इकठी करना पसंद होता है मुलांक 5 वाले लोग अगर traveling related business में जॉब करें तो सफल रहते हैं ये लोग life में risk लेने वाले होते हैं जहां नमबर 5 वालों को कम महनत में ज़्यादा profit दिखाई देता है ये लोग उसी रहा को चुनने वाले होते हैं मुलांक 5 वाले सुभाव से जिद्धी और गुस्से वाले होते हैं इन्हें किसी तरह की रोक टोक या interference पसंद नहीं होती ये हर काम को अपनी मर्जी से करने वाले होते हैं मुलांक 5 की series में 14 को पैदा हुए लोगों की बात करें तो ये लोग multi talented versatile होते हैं ये लोग किस्मत वाले होते हैं friendly nature के कारण life में जब कभी जरूरत परती है इन्हें हर किसी से support मिलता है इन लोगों को traveling का वह शौक होता है ये लोग घूमने फरने के शुकीन होते हैं और life को enjoy करने वाले होते हैं और जो लोग 23 को पैदा हुए हैं तो ये number 5 की series का वो number है जो extremely lucky होते हैं life में money related issues इन्हें कम ही होते हैं friends खूब होते हैं 23 को जन्में लोग हर number के साथ compatible होते हैं इनका कोई enemy नहीं होता मुलांक 5 वाले लोग life में कभी भी हार नहीं मानते इनको life में कितनी भी मुश्किलों का सामना करना पड़े ये हमेशा fight back करते हैं तुबारा से शुरुआत करते हैं और उंचाईयां हासिल करते हैं मुलांक 5 वालों की compatibility की बात करें तो 1, 3, 4 और 5 वालों के साथ इनकी अच्छी बनती है इनकी education की बात की जाए तो ये लोग accounts related subject में अच्छा करते हैं इन लोगों को different languages सीखने में रूची होती है इनकी कुछ कम्यों की बात करें तो मुलांक 5 वाले restless nature के कारण life में कई बार success आसिल नहीं कर पाते ये लोग life में बहुत बार defocus हो जाते हैं और काम को अच्छे से नहीं कर पाते इन्हें चाहिए कि जिस भी काम को start करें उसे complete जरूर करें ये लोग चीजों से बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं इन्हें अपनी life में challenges पसंद होते हैं जिस कारण कई बार मुश्किल में पढ़ जाते हैं करियर की बात की जाए तो मुलाक पांच वाले लोगों की communication skills बहुत अच्छी होती हैं ये लोग mass media, marketing, publishing में अपना करियर बना सकते हैं नमबर 5 वाले अच्छे writer होते हैं ये लोग अच्छे politician बन सकते हैं अच्छे lawyer बन सकते हैं नमबर 5 वाले अच्छे mathematician या accountant बन सकते हैं import-export नमबर 5 वालों के लिए बहुत अच्छा field है travel से related जितने भी काम हैं वो इनके लिए बहुत suitable होते हैं ये लोग ज़्यादतर business करने वाले होते हैं क्योंकि इने foundations पसंद नहीं होती इसलिए job prefer नहीं करते firm industry, media और किसी भी तरह के entertainment business में ये अच्छा कर सकते हैं नमबर 5 वाले लोग आयरवेद और astrology से जुड़े काम भी कर सकते हैं मुलांक 5 वाले लोगों की health की बात करें तो इनको mental stress, migraine related problems हो सकती हैं नमबर 5 वालों को digestive related issues भी हो सकते हैं आप लोगों को body pain की शिकायत हो सकती है, nervous breakdown का भी risk रहता है इन लोगों को नाख और आखों से जुड़ी समस्याई भी हो सकती हैं लव लाइफ की बात की जाए तो मुलांक 5 वाले लोगों की love life अच्छी रहती है इनकी merit life अच्छी रहती है ये लोग loving और caring होते हैं, life partner का ध्यान रखने वाले होते हैं नमबर 5 वाले लोग अपनी family और life partner के प्रती समर्पित होते हैं उनकी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखने वाले होते हैं आपके lucky numbers की बात की जाए तो 1, 3, 5 and 6 आपके lucky numbers हैं और lucky colors की बात करें, तो आप लोगों के लिए green, white और grey ये आपके lucky colors हैं lucky years की बात करें, तो जिन भी years का total 5 बनता है, वो आपके लिए lucky रहते हैं जैसे life का 23rd year, 32 साल और 41 साल आपके लिए शुब रहता है remedies की बात करें, तो उपाय के तोर पर आपको regular business पर meditation जरूर करनी चाहिए किसी को कड़वी बात नहीं बोलनी चाहिए, आपको steel का चला little finger में पहनना चाहिए बुद्वार के दिन काई को हरा चारा किलाना चाहिए, छोटी बचियों को कुछ उपार में देते रहना चाहिए और साथ ही स्क्रीन पर आ रहे इस मंत्र का सुबा शाम जाप करना चाहिए अगर जाप ना कर पाएं, तो सुबा शाम सुनना जरूर चाहिए इससे आपके सभी कश्ट दूर होंगे और जन्दगी में खुशियां बढ़ने लग जाएंगे वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए नमस्कार